कि अच्छी लगी इससे अच्छी मूवी कोई होई नहीं सकती राज कुमार इरानी के गोर्डन हाट से निकली वी ये फिल्म मुझे सबसे अच्छा जो फेस लगा मुना भाई का जब पूने के जेल में थे वह वहड़ा गैट अब अच्छा लगा मुझे वह दो गैट अप बहुत लगे खास कर इस फिल्म में और ऑर बहुत रभी गैट अफ है मगर उससे अच्छा यह दो गेट अब सबसे बेस्ट है बहुत सारी गर्फ्रेंड से संजीदर की उनकी लाइफ में कई सारी हिरोईंस आई हैं ठीक है बहुत सारी एक्ट्रस कारी फिल्म के अंदर किन का परफॉमिस आपको अच्छा लगा मुझे करिश्मा त्मना का परफ्फार्मस अच्छा लगा आनूशका शर्मा का परफफर्म वह च्छा लगा देख द्रा डायटर चारम काउषल का बेटा विक कउषल का एक्टिंग गए एज एफ्रेंड में बहुत अच्छा लगा ये फिल्म देखते हुए और मुझे मुझे लगता है शान कौशल का जो बेटा है विकी शुकौशल इस फिल्म से वो उनका अच्छ अच्छे रोल मिलने वाले मिलने वाले मुझे एक और परफामेंस बहुत च्छा लगी वह फिल्मों में आने की वाक्सी विल्कुल अच्छ जाए परेश्रावज सर स्रफ का परेश्रावज स्रे पारेश्रावल सब्मार है पर संजी दथ का रोल करते हुए वो बहुत अच्छ लगे मगर tight अपर उनकी Layer तो सामने देकी हुई है मगर मुश्किल काम यह है कि स्श क्या आपने सीखा इतनी सारी स्टूरीज है संजेदत की मुझे लग चाहिए कि मैंने एक चीज बहुत अच्छी लगी हर बेटे को अपने बाप की बात सुननी चाहिए और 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 हमेशा बाप को बेटे के साथ तब तक रहना चाहिए जब तक वो सक्सेस पर ना पूंजाए अजब तर उसको फ्रीडम ना पुंज है कापी मुश्काल भी लग रहे है फिल्म देखने के बादा मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि राज कुमार इडानी इतनी अच्छी बायोपिक मनाई है मुझे लगता है कि ये बायोपिक तीन सो क्रोड प्रस जाएगी और ये प्रस आफिस का निया रिकॉर्ड सेट करेगी जो लोग ये फिल्म देखने के लिए विजार कर रहे हैं जो देखना चाहते हैं उनके लिए आप क्या कहेंगे जरू देखिये मगर एक गाना मुझे बहुत पसंद है हार मदान फते इतना अच्छा गाना सुकिंडर से इन ने यादगार वाले डायलोग नहीं लगे अच्छा यह बताएं यह बताएं आप अच्छी फिल्म है राजकुआ इरानी और अभिजा जोशी ने जो स्क्रिप्टिंग की है बहुत अच्छे धंग से स्क्रिप्टिंग की है मुझे लगा है कि बहुत सेंसिबल दंग से स्क्रिप्टिंग की है थेंक्यू सो मुछ हमसे बात के मिली थेंक्यू तो मुछ How was the movie? The movie was awesome as you know the audience expectations were high that will this movie be like average or flop but this movie isn't excellent as it is directed by the brilliant director Mr. Rajkumar Hirani sir I have highest regards for him What was so special in the movie? Kya khas paten? Like if I would like to give you a short brief about this movie generally it happens that the biopic fails and they look sometimes boring but the treatment which Rajkumar has given with his golden Midas touch is something which I would you know I loved the movie Ranbir Kapoor acting his body language the way he speaks the way he gets the mannerisms of Sanjay Dutt What did you learn from? The movie sends out the message to the viewers that you know whenever you have a downs in your life sometimes you may fail but you should rise above the Phoenix like if you have if you if you are stuck in the failure don't be then don't get upset you should try out the best out of you Is it about any performance of Ranbir? Ranbir is absolutely brilliant his mannerisms of Sanjay Dutt the way he speaks the 90's Sanjay Dutt especially the rockstar days of you know Sanjay Dutt so he was absolutely brilliant in the movie 5 out of 5 thank you no doubt 15 60 but the a a we have a a a